नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, दाद, खाज और खुजली की समस्या को दो दिन में दूर कर देंगे ये दो रामबाण नुस्खे। आइए जानते हैं आज हम सभी इसी बारे में। आजकल दाद, खाज और खुजली की समस्या आम हो गई है क्योंकि ज़्यादातर लोग अपने शरीर पर ध्यान नहीं देते हैं और साफ़ सफाई नहीं रखते हैं और इसकी वजह से ही दाद, खाज और खुजली की समस्या होने लगती है। आज हम आपको ऐसे दो घरेलू रामबाण नुस्खे बताने जा रहे हैं जिसका इस्तेमाल करके आप दाद, खाज और खुजली की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक कष्टदायक रोग है चर्म रोग। यह पूरे शरीर की चमड़ी पर कहीं भी हो सकता है। अनियमित खान पान, दूषित आहार, शरीर की सफाई न होने एवं पेट में कृमि के पड़ जाने और लंबे समय तक पेट में रहने के कारण उनका मल नसों द्वारा अवशोषित करके खून में मिलने से तरह-तरह के चर्म रोग सहित शारीरिक एवं अन्य बीमारियां पनपने लगती हैं जो मानव के लिए अति हानिकारक होती हैं। जी हाँ, दाद के लक्षणों को जान लीजिए। दाद में खुजली बहुत ज़्यादा होती है कि आप उसे खुजाते ही रहते हैं। खुजाने के बाद इसमें जलन होती है एवं छोटे-छोटे दाने होते हैं। दाद ज़्यादातर जननांगों में, जोड़ों के पास और जहां पसीना आता है एवं कपड़ा रगड़ता है वहां पर होता है। वैसे यह शरीर में कहीं भी हो सकता है। खाज खुजली, जी हाँ, इसमें पूरे शरीर में सफ़ेद रंग के छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं। इन्हें फोड़ने पर पानी जैसा तरल निकलता है जो पकने पर गाढ़ा हो जाता है। इसमें खुजली बहुत होती है। यह बहुधा हाथों की उंगलियों के बीच में तथा पूरे शरीर में कहीं भी हो सकती है। इसको खुजाने के लिए बार-बार इच्छा होती रहती है और जब खुजा देते हैं तो बाद में असह्य जलन होती है। यह छूतहाय एवं संक्रामक रोग है। रोगी का तौलिया एवं चादर उपयोग करने पर यह रोग आगे चला जाता है, यानी कि आपको भी हो सकता है। अगर रोगी के हाथ में रोग हो और उसके हाथ आप मिला लेते हैं, यानी कि उससे हाथ मिलाते हैं, तो आपको भी ये रोग हो सकता है। उकवत यानी कि एक्जिमा, दाद खाज खुजली जाति का एक रोग उकवत भी है जो अत्यंत कष्टकारी है। रोग का स्थान लाल हो जाता है और उस पर छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं। इसमें चकत्ते तो नहीं पड़ते, परंतु यह शरीर में कहीं भी हो जाता है। यह दो तरह का होता है, एक सूखा और दूसरा गीला। सूखे से पपड़ी जैसी भूसी और गीले से मवाद जैसा निकलता रहता है। अगर यह सर में हो जाए तो उस जगह के बाल झड़ने लगते हैं। दाद, खाज और खुजली के दो रामबाण उपाय अब जान लीजिए। सबसे पहले नीम।
दाद, खाज और खुजली की समस्या से छुटकारा पाने के लिए नीम काफ़ी फ़ायदेमंद है। अगर आप भी अपनी दाद, खाज और खुजली से छुटकारा पाना चाहते हैं तो गर्म पानी से आपको नहाना होता है और नहाने से पहले पानी को गर्म करते वक्त उस पानी में नीम की पत्तियों को भी उबाल लें और फिर उस पानी को छान कर उससे नहा लें। नीम की पत्तियों के पानी से नहाने से शरीर के कीटाणु दूर होंगे और दाद खुजली की समस्या दूर हो जाएगी। इसके अलावा लहसुन, दाद, खाज और खुजली की समस्या से छुटकारा पाने के लिए लहसुन भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। अगर आप भी अपनी दाद, खाज और खुजली की समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं तो लहसुन को छील लें और उसे बीच से काट कर लहसुन का रस निकाल लें और अपनी दाद वाली जगह पर लगाएं। इससे लगाने से दाद में आराम मिल जाता है। रक्त शोधक अर्थात रक्त को शुद्ध करने के लिए घरेलू उपाय। दिन में एक दो चम्मच अलसी के बीजों के तेल का सेवन करना त्वचा के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। बेहतर रहेगा कि इसका सेवन किसी अन्य आहार के साथ ही किया जाए। अलसी के तेल को कभी भी सेंकना नहीं चाहिए। रीठे के छिलके के पाउडर में शहद मिला करके चने के बराबर गोलियां बना लें। सुबह एक गोली अध बिलोई दही के साथ और शाम को पानी के साथ निगल लें। उपदंश, खाज, खुजली, पित्त, दाद, चंबल के लिए पूर्ण लाभप्रद है ये। जी हाँ, सीरस की छाल का पाउडर 6 ग्राम सुबह एवं शाम शहद के साथ 60 दिन तक सेवन करें। इससे संपूर्ण रक्त दोष सही होते हैं। अनंत मूल, मुलहठी, सफ़ेद मूसली, गोरखमुंडी, रक्त चंदन, शनाय और अश्वगंध 100-100 ग्राम तथा सौंफ, पीपल, इलायची, गुलाब के फूल 50-50 ग्राम सभी को जौकूट करके एक डिब्बे में भर करके रख लें। एक चम्मच 200 ग्राम पानी में धीमी आंच में पकाएं और जब पानी 50 ग्राम रह जाए तब उसे छान कर उसके दो भाग करके सुबह और शाम मिश्री मिला करके पिएं। यह क्वाथ रक्त विकार, उपदंश, सुजाक के उपद्रव, वात रक्त और कुष्ठ रोग को दूर करने में सहायक होता है। 4 ग्राम चिरायता और 4 ग्राम कुटकी लेकर के शीशे या चीनी के बर्तन में 125 ग्राम पानी डालकर रात को उसमें भिगो दें और ऊपर से ढक कर रख दें। सुबह में रात को भिगोए हुए चिरायता और कुटकी का पानी निथार करके कपड़े से छान कर पी लें और पीने के बाद 3 से 4 घंटे तक कुछ नहीं खाएं और उसी समय अगले दिन के लिए उसी पात्र में 125 ग्राम पानी डाल दें। इस प्रकार 4 दिन तक वही चिरायता और कुटकी काम देंगे। उसके बाद उनको फेंक कर नया चार, चार ग्राम चिरायता और कुटकी डालकर भिगोएं और 4 दिन के बाद बदलते रहें। यह पानी लगातार 2-4 सप्ताह पीने से एक्जिमा, फोड़े, फुंसी इत्यादि चर्म रोग नष्ट होते हैं, मुहासे निकलने बंद होते हैं और रक्त आपका साफ हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए, जिसके सहारे आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं, अपने ब्लड को क्लीन रख सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।